जैहिन दोस्तों मेरा नाम है सागर गुपता, डिजायर टु लेन के एक नई सीरीज में आपका स्वागत करता हूँ तो यह जैसा आपने देखा, करंट अफियर्ज यह आपकी वीकली ड्रिल रहेगी इसमें आपके important questions भी रहेंगे और जो आपने daily basis पे current affairs पड़ा उसका यह एक revision video भी कहलाया जाएगा तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और आगर आप कोई भी exam के लिए preparation कर रहे हो CDS, NDA, CAP, FSS, CS, WELL कोई भी तो यह series आपके लिए काफी important होने वाली है तो बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं और dots को connect करते हैं पहले तो आपको यह पता होना ची यह championship चल कहां रही थी यह चल रही थी कजाकिस्तान ठीक है कजाकिस्तान में कजाकिस्तान से आपको क्या याद आता है इंडिया और कजाकिस्तान की exercise कजिंद कजिंद कहां पे होई थी कजिंद होई थी कहां पे मिगाले उम्रोई में तीक है मिगाले उम्रोई में होई थी exercise यह चीज आपको ध्यान रखना है अगर मैं आपसे बात करूँ ये medal किसने जीत लिया है, silver medal, तो ही जीता है कॉनेरू हमपी जी ने, ठीक है, काफी बार F-Kate में ये question पूछा है, around 3-4 बार ये question पूछा है, कॉनेरू हमपी जी से related, तो definitely इस बार भी आने के chances हैं, आप लिखे ले सकते हैं, तो अगर मैं बात कौन हफ्टर विश्वनात आनन जी के बाद, ठीक है, जिनने ये medal जीता है, ठीक है, ये चीज भी आपको थ्यान रखना है, अधर मैं आपसे बात करूँ, थोड़ा सा पनौर, डीप में डिसकस करते हैं, तो होता क्या है, ठीक है, ये rapid और blades, आपको इतने थोड़ा सा doubt होग ठीक है, rapid वगेरा क्या होता है, rapid championship, blit championship, क्या होता है, इंडिया से कौन जीता, final gold medal कौन जीता, अब सब चीज यहाँ पर discuss करते हैं, चलिए, ठीक होती है rapid championship, और एक होती है blitz, ठीक होती है blitz, अधर अपन बात करें, यहाँ पे male लिख लेते हैं, और यहाँ लिख लेते है female, यहाँ भी लिख लेते है male, और यहाँ लिख लेते है female, अधर में बात करूँ, rapid में क्या होता है, rapid में आपको 15 minutes मिलते है, ठीक है 15 minutes मिलते है, और blitz में क्या होता है, blitz में आपको सिर्फ 5 minutes मिलते है, ठीक है, काफ़ी important है blitz, more faster होती है rapid से, यह चीज आपको ध्यान रखना ह तो male में, blitz और rapid में कौन जीता है, male में जीते हैं, कौन अपने Magnus वहिया, ठीक है, Magnus Carlson जीते है, ठीक है, male में, तो यह चीज आपको ध्यान रखना है, यहाँ भी कौन आजाएगा, Magnus Carlson, यह तो हो गए अपना blitz और rapid के male के, अगर अपन बात करें, female में, अगर अपन बात जीता था, bronze medal, ठीक है, इनने जीता था, rapid में, ठीक है, यह चीज भी आपको ध्यान रखना है, अगर अपन बात करें, female में, इंडिया की तरफ से कौन ने जीता, हमपी जी ने, ठीक है, हमपी जी ने कौन सा जीता, silver, ठीक है, यह चीज याद होगी, चलो, अपन देखते है, गोल्ड, female में किस ने जीता है, गोल्ड, female ने जीता है, बीबी सारा, ठीक है, native है यह वहां की, कजाकिस्तान की, ठीक है, और यहाँ पर female ने किस ने जीता, गोल्ड, यहाँ पर जीता है, तन जोंगाई ने, ठीक है, तन जोंगाई ने, ठीक है, आप photo देख सकते हो, ठीक है तन जोंगाई ने जीता है क्या रैपिड और फीमेल में जीता है ब्लेट्स किस ने जीता बीबी सारा जो की कजाकिस्तान किये ठीक है तो याद होगे अपनको क्या याद रखना है हमपी ठीक है कोनेरू हमपी जी और शवीता ब्रीज जिसका नाम है जुवारी ब्रीज कौन से स्टेट में किया है तो ये किया है गुवा में तो जुवारी से रिलेट मत करने ना गुवा को ठीक है लेकिन आप याद रख सकते हो कौन से स्टेट गुवा है अगर मैं आपसे बात करूँ ठीक है अगर मैं आपसे बात करू फर्स्ट जो लॉंगेस्ट है तो आप डेफिनिटली एक कुशन आएगा फर्स्ट कौन से हैसर तो फर्स्ट है गुजरात में ठीक है जिसका इनॉगरेट किया था मोधी जी ने 2017 में ठीक है 2017 में किया था इसका इनॉगरेशन और अगर मैं आप से इसकी बात करूँ तो यह है 1.4 किलोमेटर लॉंग है न यह चीज आपको ध्यान रखना है काफी इंपोर्टेंट है और एक ब्रीज और न्यूज में था जिसका नाम था मोर्वी ब्रीज ठीक है एक बहुत बात को यह question पूछते हैं आपसे डोला साधिया ब्रीज बताओ कहां पे कौन सी रीवर पे है इंडिया का longest ब्रीज है यह जिसकी 9.8 था 9.8 कुछ डिस्टेंस है उसका किलोमेटर में तो यह आपसे पूछ लेते हैं कौन से रीवर पे हैं और कौन से स्टेट में तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में आप खुद ही बताओगे क्या नाम है भई डोला साधिया ब्रीज और उसका पुराना नाम क्या था बुपे नाजारी का ब्रीज अगर मैं आपसे बात करूँ गुआ है ना गुआ क्यों नूस में था अबफी गुआ नूस में था 37 शर्चनल गेंट कौन सक्रेगा गुआ परभल फेस्ट गुआ ठीक है और क्या और टेबल टेनीस, टेबल टेनीस का जो इंटरनेशनल फेस्टिवल होने वाला है उसकरेगा गुआ और अगर मैं आपसे December को मनाया गया था Goa Liberation Day ये चीज़ भी आप थ्यान रख सकते हैं So the next question is which country will assume the chairmanship of the preliminary वासेनार arrangement for one year कौन सी country ने अज्यूम करिये chairmanship जो अपना वासेनार arrangement है तो वासेनार arrangement है क्या ये क्या करता है पता है जो weapons होते है न उनका import और export को monitor करता है टीक है weapons के import और export को monitor करता है कौन वासेनार arrangement statement question आ सकता है इससे related ठीक है इसमें पता है वासेनार जगा कहां पर है अगर आप से ये पूछ ले तो ये है नेधर लेंड ठीक है नेधर लेंड में ये जगा है और पहले अभी किसके पास आगी है ये आगी अपने प्यारे भारत के पास इससे पहले किसके पास थी इससे पहले थी आईवलेंड के पास त्यक है देखो और इसमें total members कितने टोटल मेंबर से 42 इंडिया ने कब जॉइन किया था इंडिया ने जॉइन किया था 2017 में क्या connect किया है देखो अगर मैं बात करूँ यह सब यह वही सब लिखा है कि आईलेंड के अबसेटर ने भाई हेंडेट किया जैदीब मजुमदार को ठीक है पर्मनेंट रिप्रेजेंटेटिव और इंडिया ने जॉइन किया था 2017 में देखो सारी सीज़े अपने यहीं पढली डॉर्स को connect करके तो और कुछ तो नहीं जाना है नेक्स कुछन देखते है तो नेक्स RX 100 YEARS और इनको ग्राट Corn Juan kuungar के नाम से भी जाना जाता है थीक है के लाट व 열ढ़ के नाम से भीना जाता है 95 YEAR में इनका ध्यानत हो गया और यह इनने रिजाइन ग गया ता छेसो साल बात और आपको कुछ और इनके successor कौन है इनके successor आपने नाम सुना ही होगा पॉप फ्रांसीस ठीक है यह चीज आपको ध्यान रखना है और यह लेट दा कैथोलिक चर्च है ना फिवर दैने एट यह सब चीजे और यह द्यान रखना 600 यह बाद अगर किसी ने रिजाइन किया था तो वह थे कौन बैंडिक्ट बैंडिक्ट क्या हुआ वह यह 16 बैंडिक्ट 16 है ना यह चीज आपको ध्यान रखना है और रिसेंटली पॉप कौन है हम भी रिसेंटली अगर चीज ना तो यह कौन सी करन्टरी बनिये 20 नंबर की यूरो जोन में जिसने अपनी करन्सी को ओफिशली आनॉंस कर दिया है कि हम यूरो करने वाले तो वह बनी ए क्रोएश्या अगर अगर अपने बात कलने पहले थोड़ा सा डीप में डिसकस कलने ते यूरो जोन क्य होता है European Union क्या है तो European Union ठीक है European Union में total members कितने हैं ठीक है total members है 27 ठीक है 27 में से 19 जो countries है रहा वो use करती है क्या उनकी currency यूरो ठीक है अब जैसा मैंने आपको पता है 20th member बन चुका है eurozone का तो plus 1 हो गया है यहां पर तो कौन बन गया है वो Croatia ठीक है यह चीज आपको ध्यान रखना है अब साथ country ऐसी भी है जो यूज नहीं करती है currency euro कौन कौन सी for example Poland ठीक है Hungary यह यूज नहीं करती है अपनी official currency euro को अगर मैं आपसे बात करू रिसेंटली एक चीज अब भी न्यूज में आई थी कि बॉसनिया बॉसनिया जो की 28th member वनने वाला है कहां का European Union का तो यह चीज भी आपको ध्यान रखना है यह ना तो और क्या बता सकता हूं मैं आपको चलो और इसमें अपन देखते हैं क्रोईश अब आपके दिमाद में जरूर कोशन आएगा कि सर की पहले करंसी क्या थी अब भी तो यूरो हो जाएगी तो पहले करंसी थी क्रोईशिया की क्या कूना ठीक है कूना और इसका capital क्या है जागरेफ यह तो यह चीज भी आपको धियान रखना है अगर मैं आपसे बात करू रिसेंड्ड़ी क्रोईशिया ने ब्रॉँज मैडिल जीता था फीपा वर्ल्लकप में यह चीज भी आपको धियान रखना है और यहां के जो player है लुका मोड़िब तो यहां के player भी है और पर बालकर नेशन और बाल्टिक नेशन के बारे में आपको पता होना चाहिए कि यह क्या होता है क्योंकि बहुत बार एक्जाम में पूछ लेते हैं बाल्टिक नेशन के बारे में लत्विया, लिठोनिया, और कौन सा है, इस्तोनिया, ठीक है, ये हैं बाल्टिक सी के अराउंड, ठीक है, बाल्टिक सी के अराउंड, इसलिए इसको बाल्टिक नेशन नाम दिया है, अगर अपन बाल्टिक नेशन बात करें, एक तो खोदी हो गया है, क्रोएशिया, एक है सर अलगन माउंटेंज उसके सराउंड में हैं ये सारे मतलब कंट्रीज तो ये हो गए अपने 10 टोटल और ये हैं अपने 3 तो ये मैं आशा करता हूं मैंने आपको क्लियर करने की कोशिश करिये पूरी चीजे तो ये हमेशा ध्यान रखना की करन्सी अब भी रिसेंडली किसने च technology established in which year कौन से साल में इसको इस्तापना की गई थी ये एक बार कुशन आपके एकजाम में पूछा गया है इसलिए मैंने इसे कुशन फ्रेम किया तो ये इस्तापना होई थी 1914 में ठीक है अगर मैं आपसे बात करू ये पूरी कहानी क्या है तो प्राइम मिनिस्टर ने रिसे इने यडिवल दवलप्मेंट वीद वूमेन इंपावरमेंट फिक है ये चीज आपको याद होना चाहिए ये कहां पे हो रही है ये सेशन हो रहा है आपका माहराज नाकपूर यूनिवरसिटी में ओर रहा है अगर मैं आपसे बात करू की इसका कहां पर कहां पर आईये haidqu पांग में यह आएगा इसको found किस ने किया तो इसको found किया था दो British people ने उनके आपको नाम याद होना चीए history में question आता है यह बहुत बार तो इसको found किया था किने J.L. J.L. Simmonson ने J.L. Simmonson ने और एक थे Mac Mohan Mac Mohan दोनों Britishers थे यह तो इन दोनों ने इनकी foundation stone रखी गई थी तो यह चीज़ आपको ध्यान रखना है next question देखते हैं so the next question is भारत को 78th Grand Master मिल चुके हैं तो उनका आपको नाम बताना है तो उनका नाम आप बताएए अदित्यमित्तल विश यह वेस्ट बंगाल से बिलॉंग करते हैं अगर मैं आपसे बात करू रिसेंटली 77th Grand Master भी बने थे तो वो कौन बने थे वो बने थे अदित्यमित्तल ठीक है अदित्यमित्तल जो की कहां से है मुंबई से ठीक है अगर मैं आपसे बात करू कि अच्छा F यह बनते कैसे हैं य इसका हैड़कोटर है पैरिस में इस दापना हुई ती 1924 में यह देता है अपने बढ़ी 25 आपकी रैटिंग होना चाहिए और तीन नौम्स रहते इनके अगर आपने वो फिल्फिल कर दिये और 25 रैटिंग है आपकी तो आपको दे दिया जाएगा टाइटल Grand Master का ठीक है यह चीज आपको ध्यान रखना है अगर मैं आपसे पूचह फेस्ट ग्रेंड मास्टर कौन थे तो फस्ट ग्रेंड मास्टर थे विश्वनात іंद जी फृस्ट हान मास्टर यह चीज भी आपको medal जीता, silver किस ने जीता, koneru humpy जी ने, ठीक है, koneru humpy जी ने जीता silver medal, ये किस मे जीता blitz में, ठीक है, और एक savita rani जी ने जीता, savita rani ने, ठीक है, कौन सा medal जीता, bronze medal जीता, bronze medal जीता, ठीक है, ये कर दो, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखिए तो प्लीज आप ये 2 जनवरी के वीडियो देख सकते हैं उसमें मैंने काफी अच्छे से डिसकस किया है next question देखते है So the most interesting and most important question of today's lecture India's first underwater metro to become operational by December 2023 in which state? कौन से state में operational हो जाएगी? first underwater metro इंडिया की तो ये हो जाएगी भाई best बंगाल में हो जाएगी ये चीज आपको ध्यान रखना है ये कौन से river में रहेगी? the underwater metro which will running through hoagli river will connect the twin cities, hovra और kolkatta hovra और kolkatta को ये connect करेगी और कौन से river में रहेगी? hoagli river तो ये चीज आपको ध्यान रखना है काफी important ये question आ सकता है अगर अगर अपन बात करें सबसे लंबा metro कौन सा है तो सबसे लंबा metro है न्यू देली का ठीक है? और सबसे छोटा कौन सा है? सबसे छोटा है एमदाबात का है ना? तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है टोटल शायद हाँ 15 15 cities है जहाँ पर अब भी metros है और दीरे-दीरे metros अब भी आ रहे हैं जैसे for example बोपाल में आ रही है, इंदौर में आ रही है पुने में आ रही है क्या नाम है? सुंदर्बन डिस्ट्रीक्ट तीक है अब भी रिसेंटली एक न्यूज आई थी अचार जगदीश चंद्र बॉस इंडियन बोटनी गाडन तीक है ये इंडिया का सबसे लार्जेस्ट बोटनीकल गाडन है ये कहां पर है? ये है बेस्ट बंगाल में ठीक है क्या नाम याद आपना? जगदीश चंद्र बॉस ये एक्जाम में आ सकता है या ठीक है मैजदा कॉलम में और बेस्ट बंगाल में बेस्ट बंगाल को भी रिसेंटली इंटरनेशनल ट्रेवल अवार्ड मिला था International Travel Award मिला था यह चीज भी आपको ध्यान रखना है रिसेंटली आके गवर्न चुने गए सीवी आनंद बोस तीर यह चीज भी आपको ध्यान रखना है Next question देखे Christiano and Ronaldo बन चुके हैं कौन से क्लब इनने जॉइन कर लिया है तो इनने जॉइन किया है अलनसार ठीक है यह चीज आपको ध्यान रखना है और यह question आज सकता है exam में आपसे करीब पूछू कि कौन सी country से खेलते हैं यह खेलते हैं पॉर्चुगल से ठीक है पॉर्चुगल से खेलते हैं इनका capital क्या है Lisbon अब आप मुस्से पूछेंगे यह पहले कौन से club से खेलते थे तो पहले इनने चार club जॉइन किये थे ठीक है चार club से खेल चुके अगर मैं आपको बताओ तो देखो sporting CP एक यह club का नाम था उससे भी खेले यह ठीक है एक Manchester United उससे भी खेले और Real Madrid इनका जो favorite था Real Madrid और का इसे खेले यह Juvento यह इनका last था मतलब कि यह last club था जिसे इनने जॉइन किया था अब आप मुझे बताओगे कि मैसी कौन से club से खेलते हैं आप मुझे comment section में बताने वाले तो और कुछ तो द्यान नहीं रखना है और यह बन चुके highest paid player in the history तो यह चीज भी आपको द्यान रखना है next question देखते है so the next question is किसने ओत लिये भाई 39th president of Brazil की देखें Brazil के नए president बच चुके लूला डा सिल्वा देखें यह news में आया थे काफी और अब इनने ओत भी ले लिये country की तो यह चीज आपको द्यान रखना है आपको द्यान रखना है इनने ब्लेक पल के नाम से भी जाना चाते है ब्लेक पल और ब्राजील क्या news में आया था फीफा की जो रैंकिंग आई थी अब भी उसमें टॉप किस ने किया था उसने टॉप किया था ब्राजील ने है ना तो यह चीज भी आपको द्यान रखना है और next question देखते है so the next question is which state hold the medal in खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2022 mains under 18 qualifiers title in वुबनेशवर यह चल रहा था वुबनेशवर में qualifier round चल रहा था है ना खेलो इंडिया यूथ गेम्स का तो देखो mains में कौन जीज गया है mains में आपको द्यान रखना है MP किसको अराया ओडिशा को और women's में किस ने जीता women's ने जीता haryana ने haryana ने जीता किसको अराया MP को यह चीज आपको द्यान रखना है और मद्यप्रदेश ओडिशा यह सारी टीम अब qualify हो चुकी है यह खेलो यह गेम्स में ही खेलेंगे तो यह चीज भी आपको द्यान रखना है अगर मैं आपसे बात करूँ recently भुवनेश्वर भुवनेश्वर क्या होस्ट करने वाला है भुवनेश्वर होस्ट करने वाला है FIH FIH का hockey mains world cup hockey mains world cup 2023 कौन होस्ट करेगा उडिसा तो यह चीज आपको द्यान रखना है यहाँ पर recently अब भी क्या हुआ था यहाँ पर होई थी धानू यात्रा और क्या हुआ था यहाँ पर डॉल्फिन का सेंसस हुआ था डॉल्फिन का सेंसस हुआ था का पर उडिसा में तो यह चीज आपको द्यान रखना है नेक्स कॉश्चन देख नेक्स कॉश्चन इस विच गवर्मेंट स्पॉंसर्ट दप्रपोजल फॉर इंटरनेशनल यार उफ माइलेट्स 2023 पहले तो माइलेट्स होता है बाजरा बाजरा के आपने रोटी खाई होगी ठंड में है ना मजे ले रहे होगे ठंड के तो यह विच वाज एक्सेप्टेट बाए दा यॉनाइटेट नेशन जनरल असेंबली तो एक्सेप्ट कर लिया है तो कौन सी कंट्री का यह प्रपोजल था यह प्रपोजल था भारत का ठीक है काफी इंपोर्टेंट ही यह चीज़ आपको ध्यान रखना है अगर मैं आपसे बात करू इंडिया इस दा लाज़ेस्ट प्रड्यूसर आफ माइलेट ठीक है इंडिया भई लाज़ेस्ट नंबर वन पे इंडिया और सेकिंड पे कौन पे है सेकिंड पे नाइजर और थर्ड पे चाइना दीगें माइलेट के प्रडेक्शन में यह चीज़ आपको ध्यान रखना है यह आ सकती एक्जामे क्योंकि माइलेट अब भी काफी न्यूस में भी है अगर मैं आपसे बात करू 2023 तो आपको पता चल गया माइलेट का है 2024 का होगा 2024 का होगा तो वो होगा कैमेलाइट का International Year of Cameleाइट इसका प्रपोजल आ चुका है 25 का होगा यह होगा Glacier Protection का Glacier Prevention का 26 का होगा यह होगा Rangelands का International Year of Rangelands तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है है ना, next question देखते है तो question देख लेते हैं Recently news में रहा Samish Shikarji Gen Temple announces tourist destination by which state तो काफी news में रहा Shikarji Gen Temple तो ये आपको बताना है कौन से state ने tourist destination इसे गोशित कर दिया था इसकी मांग रखी गई फिर उसके बाद बहुत सारे protest हुए, controversies हुई तो मैं आपन सारी चीज़े discuss करते हैं तो ये किया था जारकंड सरकार ने जारकंड सरकार जहां के CM कौन है, हैमन सरंग जी अगर मैं बात करू कि ये controversy में क्यों आ गया था इसको tourist destination यहाँ पे गोशित कर दिया गया था इसकी मांग रखी गई और अगर मैं आपसे बात करू ये कौनसी district में है तो ये है Girid district में और ये जारकंड की सबसे उची पहाड़ी highest mountain, Parshanaath hill पे है अगर मैं आपसे बात करू जेनिजम में कितने total तीरतांग करें तो जेनिजम में total तीरतांग करें 24 ठीके 24 में से 20 जो तीरतांग करें ठीके total 20 तीरतांग करें यहाँ पे अपना मोक्ष हसिल किया है ये चीज भी आपको दियान रखना है इसलिए ये काफी बड़ा pilgrimage हो जाता है जेनिजम के लिए तो ये चीज भी आपको दियान रखना है मैंने आपको बताया था जेनिजम minority में कब एड़ हुआ था आप मुझे comment section में बताओगे और first तीरतांग कर कौन है जेनिजम के तो वो है रिशवनाथ ठीक है रिशवनाथ ठीक है और 23 कौन है ये exam में पूछे जाते है तो वो है पारशवनाथ जी पारशवनाथ जी ठीक है और 24 तो आप सब लोगों को पता ही होगा क्या कौन है महावीर स्वामी जी ठीक है महावीर स्वामी जी तो ये चीज आपको ध्यान रखना है अगर मैं बात करूँ एक कुशन और पूछा जाता है आपसे जेनिजम से रिलेटेड वो मैं बता देता हूँ आपको फर्स्ट कॉंसील कहां पे होई थी जेनिजम की तो वो होई थी कहां पे पार्टली पुत्रा में ये डारेट कॉशन मिलते हैं एफकेट में और एससी वगेरा में मिलते हैं और सेकिंड कॉंसील कहां पे होई थी वो ही थी बल्लवी बल्लवी एक डिस्ट्रिक्ट थी बल्लवी गुजरात में है न तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है इसमें और कुछ याद नहीं रखन है कि फर्स बूमें ऑफिसर बनी जो की क्या नाम है जिनका कैप्टन शिवा चोहान में हैं ये फर्स बूमें बन चुकी है जो की ऑपरेशनली डिपलॉइड है कुमार पोस्ट में और सियाचें गलेशियर जो की दुनिया की दुनिया की हाइस बैटल फिल्ड है ये आपको पताओगा इसकी हाइट अराउंड 18,875 है और जो कुमार पोस्ट है उसकी हाइट है 15,632 फिट है ना और तो यह कौन बनी है यह बनी है कैप्टन शीवा चोहान मैं अगर मैं आपसे बात करूँ अगर मैं आपसे बात करूँ कि अब भी अपन रिसेंट्ली कौन-कौन न्यूज में रही थी जो फस्ट वूमेन बनी है तो आप बोलोगे फस्ट नंबर पे तो बता दो कौन डीना बॉलरिट यह कौन बनी थी यह बनी थी फस्ट प्रसीडेंट फस्ट फीमेल प्रसीडेंट पेरू और पीटी उशा मैं ठीके पीटी उशा कौन बनी थी फस्ट प्रसीडेंट ऑफ इंडियन ऑलम्पिक असोसीएशन और क्या याद आ रहा है आपको यूएस ने फस्ट टाइम नोट पर करनसी पर प्रेस किया था उनका विद वूमेन सिगनेचर तो यह चीज भी आप भी सकता है तो यह चीज दियान रखना नेक्स कुश्चेन देखते हैं So next देख लेते हैं कौन सी कंट्री ने एक्स्टेंड कर दिया है आंसांसो की की π्रिजन सेंटेंटेंज sentence to 33 years 33 years के लिए extend कर दिया है तो वो कर दिया है मैनमार की सरकार ने ठीके मैनमार की सरकार ने कर दिया है 33 years का extend यहाँ पे recently military gop हुआ था तो पहले 7 years की सजा दी गई पिर उसके बाद अब extend करके 33 years कर दिया है यह चीज आपको द्यान होनी चीए अगर मैं आपसे बात करूँ आंसान आंसान कौन थे थीके आंसान इनके फादर थे इनको father of Barma भी बोले जाता है father of Barma अब मैं Barma क्यों बोल रहा हूँ पहले मैनमार का पुराना नाम क्या था बर्मा तीक है मैनमार का पुराना नाम था बर्मा, यहाँ पर एक में थोड़ी सी स्टोरी बताना चाहूँगा, पहले क्या हुआ था यहाँ पर, 40 years था यहाँ पर, एक राजा था उसने राज किया गया उसका नाम था नीविन ठीक है, नीविन इसने 40 years था यहाँ पर राज किया, उसके बाद यहाँ पर प्रोटेस्ट हुए, ठीक है एक ऑपरेशन होता है उसका नाम था, 4-8 4-8, अपराईजिंग यहाँ पर किसकी होती है, यहाँ पराईजिंग होती है, किसकी आंसान की ठीक है, यह एक नेता उबर क्या है यहाँ पर फिर यहाँ पर इनने कंट्री को मतलब आजादी मिली यह 40 साल का जो भी यह नीवीन थे ना तो यह चीज भी आपको ध्यान रखना है अगर मैं आपसे बात करूँ कि कौन-कौन से अभी डिसेंटली न्यूज में था मैंनमार एक तो अपना है य आपको पता होगा ठीक है कौलकता पोर्ट शामप्रसाद मुकरजी पोर्ट है ना फिर यहाँ से मैंनमार का एक पोर्ट है सित्वे पोर्ट ठीक है मैंनमार से डारेक्ट कनेक्टिविटी है इन दोनों की अगर यहाँ पर आपको पहुचाना रहता है कुछ समान कहां पर कहा मिजोरम में आपको समान पहुचाना है तो आप इसके थूरू पहुचा सकते हो डारिक्ट सित्वे पोर्ट के थूरू तो ये है एक काला धन प्रोजेक्ट इसको नाम दिया गया काला धन प्रोजेक्ट तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है और कौन-कौन से स्टेट के सा नागलेंड और थर्ड मिजोरम और मनीपूर तो यह चीज आपको ध्यान रखना है next question देखते हैं so the next question is who has been appointed as the additional charge as BSF chief water security force के recently अभी chief additional charge दिया गया तो वो दिया गया किनको सुजे लाल जी को सुजे लाल जी जो की अभी recently CRPF के भी कौन है वो भी अभी CRPF के भी chief है ठीक है तो इनको additional charge किसका मिल गया है BSF का ठीक है water security force जो की कहा कहा तेना थे वो है बांगलादेश border पे बांगलादेश border पे प्लस पाकिस्तान border पे ठीक है BSF अगर मैं आपसे बात करू रिसेंटली BSF क्यों न्यूस बे था रिसेंटली 52 रेजिंग डे बनाया था एक दिसेंबर को और फस्ट परेट कहां पे होई थी वो होई थी पंजाब में ठीक है यह second time होई था जब capital से बाहर होई थी और रिसेंटली अभी first first camel squad किसने किसके पास है अब भी first camel squad of CABF ठीक है तो वो है BSF के पास और मैं आपको बताओ अभी recently प्राहारी एप लाँच हुई थी प्राहारी एप ठीक है प्राहारी एप यह किसने की थी लाँच यह किसके लिए की थी यह की थी BSF के लिए ठीक है तो अपने dots को connect करा यह च payment हो गया तो उनका नाम था पंकच कुमार सिंग जी ठीक है तो यह आपको दिहान रटना है next question दे so the next question is who received the प्रवासी भारतिय सम्मान अवार 2023 अब देखो इस के बारे में आपनको पूरी बादे पता है कि प्रवासी भारतिय दिवस कब आता है वो आता है 9th January को ठीक है और इस बार का कहां पे होने वाला है इस बार का होस्ट कौन कर रहा है इंदौर मध्यप्रदेश ठीक बाई अब बैठो तुम प्रवासी भारतिय दिवस यहां पे celebrate होने वाला है ठीक है तो इसकी theme क्या है इसकी theme है प्रवासी भारतिय दिवस की यहां पे 17 प्रवासी भारतिय दिवस होगा और इसकी theme है reliable partners for Indian progress यह इसकी theme है आपको दियान रखना है और अब और क्या याद रख देखो क्यों बनाया जाता है प्रावासी बारती दिवस क्योंकि गांधी जी इंडिया आये थे बापीस from South Africa से 9 January को ठीक है 9 January को आये इसलिए प्रावासी बारती दिवस हम लोग celebrate करते हैं तो ये news क्या है किसको अवार्ड मिला है प्रावासी बारती सम्मान अवार्ड 2023 तो ये अवार्ड मिला है किसको गुआना के प्रसीडेंट क्या नाम है उनका इर्फान अली जी ठीक है इर्फान अली जी कोई अवार्ड मिला जाएगा और देखो गुआना न्यूज में है ना गुआना न्यूज में तो इससे आपको question पूछ लें इसका capital क्या है इसका capital है question तो यह चीज आपको ध्यान रखना है अगर मैं आपसे बात करूँ 26 January को Republic Day पर चीफ गेस्ट कौन है तो आप मुझे comment section में बताने वाले है ठीक है next question देख लेते हैं election commission mission 929 to take over turnover in which state ठीक है यह turnover रखा गया कितने का 90% plus का तो यह कौन से state में रखा गया यह रखा गया नाइन mission direct exam में पूस सकते हैं तो आपको याद होना चाहिए कहां से related है यह है तिरुपूरा से related है तिरुपूरा जिसका capital क्या है अगर तला अगर तला भी इससे आप ध्यान रख सकते हो और तिरुपूरा में एक village है मैं कोई चीज याद आई यहाँ पे दासपोरा village इसको क modified bio village ठीक है यह चीज आपको द्यान रखना है अच्छा एक चीज और बताता हूं मैं NH44 के बारे में तो आपने सुना होगा तिरुपूरा को पूरे all over India से ही connect करता है सिर्फ एक national highway जो तिरुपूरा को पूरे इंडिया से connect करता है पूरे अपने भारत से connect करता है तो वो कौन है NH44 है ना एक ही यह बस यह और यहां पर तिरुपूरा में education free है 6-14 years के लिए education यहां पर free है तो यह चीज भी आपको द्यान रखना है next question देखते है so the next question is भारत को first in vitro fertilization mobile unit मिल चुकी है for animals जैसा कि अब भी आपने देखा था for human beings test tube baby के लिए एक process रहती है ठीक है और IBA भी रहता है तो बट वो animals के लिए भी वो अब available हो चुका इंडिया में तो first time किस ने किया है तो वो किया है गुजरात ठीक है इसको inaugurate किस ने किया पुर सरकार का और अमर्डेरी का ठीक है तो यह चीज आपको ध्यान रट में है अगर first आप से unit पूछ लेंग यह वैन है एक तो यह कहां पे होई है inaugurate यह गुजरात में next question देखे तो the next question is yo-yo test and DEXA यह term sky से related है कौन से sports से related है देको इस type को question है आपको कोई नहीं बताएगा और य इसमें फज जाओगे कि hockey से football से square से cricket से तो यह आपका फिवरेट जो sport है उसी से ही है ठीक है cricket से तो यह डेक्स अब भी recently news में आई है तो the BCCI in India announced that yo-yo test and DEXA will be a part of the section criteria यह यह test होता है ठीक है इसमें आपकी fitness देखी जाती है और DEXA में भी एक fitness test होता है तो इसमें जो selection criteria रख परेगा ठीक है तो यह चीज आपको दियान रटा है कौन से sport से related है यह है cricket से related ठीक है next question देखते हैं so question discuss कर लेते हैं election commission ने recently name किया है फॉक सिंगर मेथली ठाकूर जी को as the icon of which state कौन से state का icon बनाया है तो इन्हें बनाया है बिहार का यह क्या करेंगी यह करेंगी awareness create करेंगी among the voters ठीक है अगर मैं आपसे बात करूं मेथली ठाकूर जी को आप सब लोग जानते ही होंगे अगर आप में को music में interest है काफी अच्छ अगर मैं आपसे बात करूं खाडी विलेज का brand emissator पहले मनोस्त रिपाटी जी को बनाया गया था फिर उसके बाद change करके अब भी बना दिया गया था मेतली ठाकूर जी को अगर मैं आपसे बात करूं बियार रिसेंडली क्यों न्यूज में रहा था बियार रिसेंडली न्य हर गर गंगा जल ठीक है हर गंगा जल इसकीम किसने लॉंज करी थी बियार इस्टेट ने और क्या न्यूज में रहा था आपने सुना होगा सारसा डिस्ट्रीट सारसा डिस्ट्रीट ठीक है यह first paypal लेस डिस्ट्रिक्ट बनी थी बिहार की यह चीज भी आपको धियान रखन लिए था और और क्या किया आपको बताओगा मिधीला मखाना मिधीला मखाना अगर आपसे एक्जाम में पूछ लें कि कौन से स्टेट का है जिसे जी आई टेग मिला था तो यह कहां का है यह भाई अपने बिहार का ठीक है अगर मैं आपसे बात करूं इंडिया का लॉंगेस् देखे हैं चलो और कुछ तो अपन को ध्यान नहीं रखना है बाकिए अपन नेक्स चीज में डिसकस करते हैं आपको यह बताना है कि जो डिमोनेटाइज हुआ था वो कौन से यर में हुआ था कौन से यर में आप लाइन में लगे थे तो आप लगे थे 2016 में यादित आजा हो गई होगी अभी तर 8 नवंबर 2016 में ठीक है अगर अपन बात करने क्या पूरी कहानी है तो यह हुआ था देखो क्या हुआ अभी 5 जजेज की बेंच बेटी ठीक है 5 जजेज की बेंच बेटी उसमें 4 जजेज ने बोला कि यह जो डिमो यो से यह क्यूंकि आप से एक्जाम में ढारेट पूचा जा सकता है और यह काफी इंपौर्टेंट भी एई रेड़ी है और आगे आने वाले टाइंग में काफी इंपौर्टेंट इससे कोशन है smells अगर मैं बात करो उनका नाम के बारे में नाम है B Busanagaratht played by बी नाम यह इंडिया की first chief justice of India बनने वाली हैं तो यह चीज आपको द्यान रखना है 2027 में चलिए और और क्या बता सकता हूं मैं आपको इनने क्या बोला है कि she said it's a unlawful demonetization के बारे में इनने बोला ठीक है next question देख ले थे defense minister ने recently inaugurate करा है SIOM bridge कौन से state में inaugurate किया है तो यह किया है आरुनाचल प्रदीश में अगर मैं आपसे बात करूँ मैं अगर आपको इस टाइप का question देदें SIOM bridge जुआरी bridge मौरवी bridge और उसके सामने लिग दे हैं उनके respective states तो आपको करना पड़ेगा मैं इस टाइप के question CDS में कह नहीं बार पूछे जाते हैं तो अब दो तीन bridge discuss कर लेते हैं जो काफी news में रहा है जुआरी bridge जुआरी bridge यह कहां पर inaugurate हुआ था भी आपको पता होगा यह हुआ था गुआ में यह नहीं बुलो गया मुझे पता है ठीक है क्योंकि जुआरी से मैंने connect करना था इसको और मौ और भी bridge ठीक है काफी दर्दनाख हादसा हुआ था यह ठीक है तो यह कहां पर हुआ था यह हुआ था गुजरात ठीक है इस टाइप के आपसे question पूछे जा सकते हैं ठीक है तो be prepare for them ठीक है चलिए next question देखते हैं इसमें आपको और कुछ नहीं जाना है सियों ब्रीज से बस याद रखना अरुनार्चल प्रदेश ठीक है चलिए next question देखते हैं तो next question देख लेते हैं कौन बने फर्स्ट बॉलर जिनने रंजी ट्रॉफी के फर्स्ट ओवर में ही हैट्रिक ले ली फर्स्ट ओवर में ही हैट्रिक लेना मतलब उनने भाई पहला ही ओवर फेका और तीन विकिट continuously ले लिए ठीक है तो ये बने हैं जेदेव उनादक्त ठीक है जेदेव उनादक्त बने हैं अगर मैं आपसे बात करूँ 2022 का रंजी मैच कौन जीता था कौन चेंपियन था तो वो था मद्यप्रदेश किसको हराया था हराया था मुंबई को ठीक है तो ये चीज भी आपको दियान रखने हैं तो नेक्स कुश्चन देख लेते काफी इंपॉर्टेंट है और रिसेंटली न्यूज मेरा किर्केट से रिलेटेड है अभी मन्यू किर्केट एकैडमी स्टेडियम इस इन न्यूज तो ये कहां पर स्टेडियम ये आपको बताना है अगर मैं बात करूंँ इन से पहले एक ओर थे रिपके इंडिया के नहीं थे वो थे वैस्ट इंडी के वो थ Whenever संई ठीक है उनने भी अपने ही नाम के स्टेडियम में उनने अपना एक गेम खेला था तो वो आपको ध्यान रखना है डेरें से भी अगर मैं आपसे बात करूँ पूरी कहानी क्या है तो इश्वारम के फादर जो की नैशनल इस्कूल है ऑफ किरकेट जो इनका करते थे उनने उनक पर है टिकन क्या रखा उनने अपनी का नाम रखा अभिमान्यू कृकेट एक एक किस से इंस्पाइड हुए थे यह महा बारत का एक अबिमान्यू अब जैसा आपको पता होगा उनसे इंस्पा एट ते फिर क्या होता है इश्वारम जी के सन किनका अभिमान्यू का मतलब में convert कर दिया cricket stadium आपे बनाया सारा maintenance वगेरा यही देखते हैं तो और उस stadium को किस नाम से रखा गया उस stadium को नाम दिया गया अभी मन्यू cricket stadium ठीक है तो काफी important है एक father की कानी और एक बेटे की कानी उनका सपना था मेरा बेटा खेले और उस ground में खेले तो वह सपना कल पूरा ठीक है तो यह चीज आपको दियान रखना है next question देखते हैं so next question है which country अगर मैं आप से बात करू European Union की तो इसमें total members कितने है 27 इसमें plus एक एड होने वाला है जिसका नाम क्या है बोस्निया ठीक है बोस्निया नाम है और जैसा मैंने आपको कल और बताया था कि 20th member भी Eurozone में आन दिए वो कौन builder वह बनाए वो बनाए three is the correct Russia बना अब यह कान देख लेदे क्या है कि इसमें किया हूँ एकि जुका सिलयति रहती है वह एना 66 म迈ने में rotation होती है and then a queen किसिके पास 6 म मैधिकिो पार जैसे जी ट्वेंटी की होती है ना वैसी इस टाइब की प्रासी रोटेट हो तो इस बार किसको मिली है वो Presidency वो मिली है Sweden को इससे पहले किसके पास थी Republic के पास तो यह चीज भी आपको ध्यान रखना है अगर मैं आपसे बात करो और और क्या बात कर सकते हैं अपन तो इस बार किसको मिल गई है Presidency Sweden को और यहां से एक प्लेयर है Sweden से आपको नाम याद आया इन्हें मिला था Athlete of the Year Award इनको मिला था Monda Dupletis यह कहां के है Sweden को यह चीज भी आपको ध्यान रखना है So the next question है PM Modi ने recently launch करा है world का longest river cruise जिसका नाम है गंगा विलास ठीक है यह कहां कौन से state में किया है तो यह किया है उत्तर प्रदेश में यह कहां से कहां तक होगा अपन वो चीज देख लेते हैं तो यह river cruise है जिसका नाम है गंगा विलास यह कहां से वारा नसी उत्तर प्रदेश से दिब्रुगर तक असाम में तो यह चीज आपको ध्यान रखना है 13 जनवरी 2023 को यह आ जाएगा भई मार्किट में तो यह चीज भी आपको ध्यान रखना है अगर मैं आपसे पूछू कि असाम चलो असाम के बारे में अपन बात कर लेते हैं तो यह काफी न्यूज में रह चार डिस्ट्रिक्ट को गयी के मर्सिट हो गई है तो लिस्ट्रा बचंच आपको ध्यान रखना है और गंगा गंगा से आपको पता होगा अमामी गंगा को आवार्ड मिला था U.N के दोरा अभीober अब रिकॉघॉद किया अगए था was में है नंवामी गंग में प्रोग्राम जा सकता है जगगा मिशन बता दो कौन से state का है तो आप लगा दोगे टिक क्या औरी सा तीक है डारेक लगा देना औरी सा बिना देखे तो इसको रिसेंटली कौन सा अवाड मिला है रिसेंटली जीता है UN Habitat World Habitat Award 2023 अगर अपन बात कर लें जगगा mission है किसके लिए जग्गा mission है slums के लिए ठीक है slums के लिए उसको develop करेगा जग्गा mission ये चीज आप देख सकते हो the जग्गा mission is the land tilting and slum upgrading program that aims at empowering the lives of slum dwellers ठीक है तो ये चीज आपको दिहान रखना है अभी रिसेंटी उडिसा की एक और स्कीम ती अरुंधी स्कीम ठीक है अरुंधी 2.0 किसकी है वो भी उडिसा की है ठीक है तो ये चीज आपको दिहान रखना है और और क्या दिहान रख सकते हो चलिए next question देख तो question देख लेते काफी important है आपके exam के लिए और definitely इसके आने के chances काफी ज़्यादा है तो कौनसी city host करने वाली है first ever formula e world championship race तो ये मैं आपको बता दूँ ये होने वाली 11 फरवरी से तो ये basically आपके exam के लिए important हो जाती है और ये कहां पे होगी ये ह भी हैदराबाद में ठीक है हैदराबाद में होगी और इंडिया first time इसको host कर रहा है तो इसलिए काफी important हो जाती है तो ये दियान रखना है आपको हैदराबाद में ये होगी अधिर मैं आपसे बात कुरें इंडिया 2023 में और कौन कौन से sports event host करने वाला है तो वो अपने एक National Boxing Association International Boxing Association जो Women's का World Championship होगा कहाँ पे होगा देली में इसको इंडिया होस्ट करने वाला है अगर हम बात करें कि गोगों वेश करेगा वेल्ड टेबल टैनिस World Table Tennis कौन होस्स करेगा इसको गोवा तो यह भी इंडिया होस्स करने वाला है अगर मैं बात करूँ इंडिया होस्स करेगा Youth Handball Championship Youth Handball Championship यह कब होगी यह भी होगी 2023 में तीक है और क्या होस्स करने वाला है World Badminton Championship World Badminton Championship जो होगी 26 में तो यह चीज भी आपको दियान रखना है और इंडिया एक और चीज ओस्ट करेगा 2025 World Cup ठीक है यह ओस्ट करेगा इंडिया और और एक और चीज है अभी होकी का जो वर्ल्ड कप होगा ओडिसा में होगा वो भी इंडिया ही ओस्ट करने वाला है तो यह सारी चीज आपको याद होना चाहिए relative to sports कि भाई कौन क्या क्या इंडिया host करने वाला है अगर और next magazine में the grant जो edition आएगा उसमें मैं ये डालने की सारी कोशिश करूँगा next question देखते है so next question देख लेते हैं काफी important हो काभी proud moment की बात है कि इंडियन आर्मी की ने deploy करा है its largest contingent of women peacekeepers in united nation इस type का question अभी cds में आया गया था कि blue helmet किसे बोलते है ति आपको पता ही होगा तो ये कहाँ पे किया है ये किया है अबेई तिके अबेई में किया है अमें बताता हूँ अबेई ही कहाँ पे अगर आपसे direct पुछ लें अबेई कहाँ पे तो आपको ये पता होना चाहिए देखो ये है South Sudan sorry ये है Sudan और ये है South Sudan ये है South Sudan तो इसके बीच में जो area है ना इसको बोलते है अबेई तिके ये conflict area है Sudan और South Sudan के बीच में ये दोनों को अलग करता है अबेई तो इसमें किसको deploy किया है women peacekeepers को यहाँ पे deploy किया है क्यों the team will provide relief and assistance to women and children in one of the highly operation and challenging terrain यहाँ काफी challenging terrain है यहाँ पे women and children की काफी safety दी जाएगी peacekeepers के थुरू तो ये चीज आपको ध्यान रखना है अगर मैं आपसे बात करू recently women peacekeepers के लिए इंडिया ने वो बनाया था एक group बनाया था आपको याद होगा उसका नाम था group of friends अपने discuss भी किया था group of friends यह चीज आपको ध्यान होगी और इंडिया ने क्या बनाया था UN peacekeepers day कब celebrate किया जाता है 29 में को ठीक है और और एक और चीज बताता हू माली है ना जो माली एक country आपको पता होगा इसको suspend कर दिया था कि UN peace की पर आप यहाँ पर नहीं जाएंगे ठीक है यह भी news थी और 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 बस इतना आपको ध्यान रखना है और first time जो woman peacekeepers यहाँ पर गये थे blue helmet वाले वो Libria में गये थे in 2004 में ठीक है तो यह चीज भी आपको ध्यान रखनी चाहिए आप SSV वगेरा में यूज कर सकते हो interview में आप यूज कर सकते हो ठीक है तो आप इसका थोड़ा डीप में बढ़ सकते हो Zagreb किसका capital है Croatia का Rabbit है Morocco का और Astana Astana बताओ किसका है comment section में Kajakistan का ठीक है चलो next question देखते है तो next question देख लेखे काफी important है Greenfield International Airport Mopa as Manohar International Airport is in which state Manohar Parikar International Airport is in which state तो यह है गोवा में ठीक है अगर हम बात करें Union Cabinet ने अप्रूफ किया था कि Green International Airport को हम क्या रख देंगे किस नाम से रख देंगे Manohar International Airport के नाम से जो की कौन थे जो की फॉर्मर डिफेंस मिनिस्टर भी रहे और गोवा चीफ मिनिस्टर भी रहे Manohar Parikar जी ठीक है यह चीज़ आपको और चीज़ द्यान रहेना चाहिए एयरपोर्ट को इनाउगरेट किया था प्राइम मिनिस्टर नरिन मोदी जी ने December 2022 में यह किसके ओनर किया गए है Manohar Parikar जी को ठीक है अगर मैं आपसे बात करो कि गोवा भी रिसेंटली क्यों निउस में था आपको पताओगा परपल फेस्ट परपल फेस्ट यहाँ पे हुआ था ठीक है गोवा क्या होस्ट कर रहा है वर्ल्ड टेबल टेनिस वर्ल्ड टेबल टेनिस गोवा उस्ट कर रहा है और 37th National Games 37 National Games कौन उस्ट कर रहा है यह भी गोवा उस्ट कर रहा है और International Film Festival तो आपको पताओगा यह कौन उस्ट करता है हमेशा से गोवा ठीक है फोकस कंट्री कौन है फ्रांस यह दो यादी हो गया हुआ अच्छा अब एक चीज़ और इनॉकरेट हुई थी गोवा में जुआरी ब्रीज जुआरी ब्रीज कहां पर हुई थी गोवा में गोवा लिब्रेशन डे कम मनाया जाता है 19 दिसेंबर को ठीक है काफी चीज़ अपने रिलेट करने की कोशिच करी नेक्स कुश्चन देखते हैं तो कौन सी कंट्री बनी है जिसने टेक ओवर कर लिए लीडर्शिप ऑफ दा एशिया पैसिपिक पोस्टल यूनियन ठीक है इन जैन्वरी 2023 देखो इंडिया ने क्या-कया इस बाल लीडर्शिप रही प्रसिडेंसी रही इंडिया के पास काफी ये इस साल है ना इंडिया के लिए काफी बहुत अच्छा साल रहेगा ये चीज़ आपको द्यान रखना है तो इसको कल लिया है भाई, लीडर कौन बन गया है, इंडिया, अपना प्यारा भारत, अगर मैं आप से बात करूँ, इसका headquarter कहाँ पे, इसका headquarter है, थाइलेंड में, ठीक है, इसका headquarter कहाँ पे, थाइलेंड में, और ये 4 years का tenure है, ठीक है, 4 years का tenure है, और इसके जो secretary general कौन रहे रहेंगे, वो रहेंगे, विने प्रकाश सिंग, विने प्रकाश सिंग जी इनके, वो रहेंगे, और इसमें कितने members हैं, ये भी आप से पूछ सकते हैं, तो 32 members हैं, इसमें, इसमें, अप्पु में, अप्पु से याद रख लेना आप, अप्पु में कितने members हैं, 32 members, headquarter प्रकाश चीज़ को याद होना चाहिए अपने बात करते कि कौन कौन सी प्रेसिडेंसी इंडिया के पास रहेगी 2023 में तो यह चीज आपको अगर मिल जाएगी एक उस पे तो काफी इंपॉर्टेंट आपके लिए हो जाएगा देखो इंडिया के लिए क्या कौन कौन सी आपको पता ही होगा वासेनार agreement काफी important है जी 20 की तो पता ही आपको प्रसिडेंसी इंडिया के पास है UNSC की ठीक है UNSC की और क्या है जी पै ए आई की ठीक है जी पिए आई क्या होता है Global Partnership on Artificial Intelligence Artificial Intelligence भी यह बात करते हैं और SEO की भी इंडिया के पास रहेगी तो यह देखो, पास तो यही हो गई है तो यही हो गई है, तो यही हो गई है पाच अगर आपको और कुछ याद आता हो, तो comment section में प्लीज मुझे बता दीजेगा, ठीक है बाकी मैं गरंत में पूरी add-on कर दूँगा ठीक है, next question देखते है So next question देखते है, बिरसा मुंडा होक्की स्टेडियाम कौन से स्टेड में यह इनाउगरेट हुआ है तो यह इनाउगरेट हुआ है उरीसा में ठीक है, उरीसा में नवी पतनायक जी ने जो C.A. में वाके उनने यह इनाउगरेट किया अगर हम बात करें ठीक है, अगर हम बात करें इसकी deep में थोड़ा जाए तो बिरसा मुंडा कहां पे किया है यह किया है, रॉर की रा में ठीक है, रॉर की रा में किया है अगर एक और स्टेडियम यहाँ पर आपको याद होगा कलिंगा स्टेडियम तीक है कलिंगा स्टेडियम यह दोनों स्टेडियम में पता है क्या होगा इन दोनों स्टेडियम में होगा होकी का वर्ल्ड कप 2023 होकी का वर्ल्ड कप 2023 कौन होस्ट कर रहा है वो होस्ट कर रहा है उ करूँ कि first match किस किस के साथ होगा तो वो भी बता देता हूँ एक कहानी से देखो फस्ट मैच होगा इंडिया और इस्पेन का ठीक है यह दोनों मैच अब भी अपने कब देखे थे यह देखे थे अपने nations cup में ठीक है nations cup में देखे थे और इंडिया ने वाई हरा दिया था किस को इस्पेन को इस्पेन में जाके हरा दिया था अब रिजल्ट देखें क्या होगा ठीक है तो यह आपको दियान रखना है nation cup भी अपने complete किया यह आप़े तो यह इस्टेडियम जो है ना बिरसा मुंडा स्टेडियम इसको क्लेम किया गया है कि ये वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्टेडियम है जो की मतलब चेयर्ड स्टेडियम है जहाँ पर बैठने की विवस्ता सबसे जादा है ठीक है होकी स्टेडियम ठीक है वर्ल्ड का सबसे बड़ा स्टेडियम है और और क्या बता सकता हूं मै अच्छा मुझसे न एक यह गलती हो गई थी मैंने आपको बोल दिया था यह शायद उडीसा की स्कीम है ठीक है और उन्दी स्कीम उडीसा की नहीं है यह स्कीम है असाम की ठीक है तो यह मुझसे शायद गलती हो गई थी और बिर्सा मुंडा जी के बारे में दियान रखना है ठीक है next question देख लेए थे पंडित दीन गयाल उपाध्या section become the longest fully ABS section अब आपके दिमांग में आएका सर ABS क्या होता है ABS होता है automatic block signaling ठीक है automatic block signaling क्या होता है इससे क्या होता है capacity बढ़ती है ठीक है जादा से जादा train चले अपने route में ठीक है इसलिए ABS को जादा यूज किया जाता है और यह काफी cost effective भी माना जाता है तो यह कौन से state में किया गया है यह जो station है वो कहां पर तो वो है उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश में कहां पर उत्तर प्रदेश में गाजियाबाद में ठीक है यह चीज आपको दिहान रखना है अगर मैं आपसे बात करूँ तो यह largest बन चुका है longest fully ABS section कितने किलोमीटर का है 762 किलोमीटर का है यह चीज भी आपको तिहान रखना है और उत्तर प्रदेश अब भी क्यों वो था news में one sport ठीक है one district one sport scheme के कारण ठीक है और क्यों news में था आप मुझे आप comment section में बताओगे connect क question काफी important है आप committee वाले questions skip कर दे तो exam में और exam में हर बार एक committee का question आपसे पूछा जाता है तो which ministry है was constituted a high power committee for the union territory of Ladakh कौन सी ministry ने वो बनाई ये committee for the union territory of Ladakh इसमें क्या होगा जो Ladakh का एक unique culture है ठीकि उसकी जो language है उसको एक importance देने के लिए कि ये committee बनाई ये तो इस committee को head कौन करेंगे नित्यानन्द राय जी ठीकि एक ये point आपको द्यान रखना है और ये कौन सी ministry ने करिये तो ये करिये ministry of home affairs ने ठीकि ये चीज भी आपको याद रखना है अगर मैं आपसे बात करूँ दो committee में आपको बता देता हूँ जो मुझा भी दिमांग में जो आपके magazine में आपको available भी होँगी देखो कीरती पारी कमीटी कीरती पारी कमीटी आपसे direct question पूछा जा सकता है कि ये committee किस से related है तो ये है guest pricing से related तीक है एक committee है अमरजीत सिन्ना committee अमरजीत सिन्ना committee ये काय से related है ये है मन रेगा से तीक है मन रेगा की committee है अगर नहीं है तो दागरंद खोलो अब भी खोलो और उसमें committee वाले section में जाओ और ये दोनों committee पढ़के आओ ठीक है next question देखते है तो next question देख लेते हैं अगर ऐसा इस टाइप का question आ रहे है सुनी डैम hydroelectric project अभी recently government ने इसको approve कर दिया तो कौन से state में बस आपको ये बताना है तो ये है हिमाचल प्रदेश में ठीक है 382 मेगावाट का है कहां पे किया है ये शिमला और मांडी district में अगर मैं आपसे बात करू recently कौन कौन से डैम recently news में रहते आपने सुना हो गए गयाजी डैम गयाजी डैम कहां पे ये है बियार में देखो ये है बियार में कौन सी river पे ये है फा पे नर्मादा माई पे अगर मैं आपसे बात करू चलो ये मुझे बताओ सबसे हाइस्ट डैम कौन सा है इंडिया का तो आप बोलोगे चलो बता देता हूं हाइस्ट डैम कौन सा है ये है तेहरी डैम ठीक है तेहरी डैम हर बार पूछ लेते कौन सी river पे ये है भागी रदी पे ता पे उत्राखंड में है और हाइस्ट हो गया लॉंगेस्ट बताओ लॉंगेस्ट कौन सा है लॉंगेस्ट तो आपको पता ही होगा हीरा कुंड हीरा कुंड डैम कहां पे ये है उडिसा में और कौन सी river पे ये है महा नदी में ठीक है चलो अब एक सबसे important बताता हूं म आपके एक्जाम में मैजदा कॉलम में आते ही है ठीक है मैंने एक डैम वाली 5 भी शियर करी है टेलिग्राम पे उसको पढ़ लेना आप क्योंकि आते हैं कुशन अच्छा ये बतो सबसे smallest डैम कौन सा इंडिया का पता है अब भी highest तो पता था longest भी पता था smallest बताओ smallest मैं बत ठीक है अपन रीवर एक बार discuss कर लेंगे सारी states की सब कुछ discuss कर लेंगे geography थोड़ा discuss कर लेंगे ठीक है next question देखते हैं तो next question है which Kent railway station has been awarded a five star eat rate station certification तो कौन से इस station को मिल चुका है तो ये मिला है वारा नसी के अगर मैं बात करूँ इसको मिल चुका है FAAI का food safety and standard authority of India से five star eat right station का अगर है तो वारा नसी को मिल चुका है अगर मैं आपसे बात करूँ इन दौर क्यों न्यूज में प्रावासी भारती दिवस ठीक है प्रावासी भारती दिवस 9 January को मनाया जाता है और इफान अली इसके जो गवाना के वो हैं वो हैं इसके chief guest आपको पता है जो गुवाना के precedent आएंगे न यहां पर और एक सरी नेम के भी आएंगे सरी नेम के भी precedent यहां पर बदाने वाले अगर मैं आपसे बात करूँ यह कहां पर विजट करने वाले इंपॉर्टेंट प्लेस बताओ चलो बो बता देता हूं एशिया का सबसे बड़ा ठीक के सब बता दिया आपने चलो इन दोर में, है न, अगर मैं आपसे बात करूँ भोपाल, भोपाल क्यों न्यूज में था, भोपाल अब भी न्यूज में इसलिए था, इधर है इंटरनेशनल साइन्स फेस्टिवल, कौन उस करेगा वो करेगा भोपाल, और पदें भोपाल को भी जो स स्टेशन है न, उसको भी ये सेटिफिकेट मिला था, ये राइट स्टेशन का, तो आपको ये चीज भी ध्यान रटनेशाद नोवेंबर में ही मिला था, और सुदर्शन चक्रकॉप, सुदर्शन चक्रकॉप, कौर, ठीक है, इसका हैड़कॉटर कहाँ पे, इसका सो कोश्चन देख लेते हैं, और इस टाइप के कोश्चन से आपके एक्जाम में पूछे जाते हैं, अगर हम बात करें कोश्चन की, तो consider the following statement about first all India annual state minister conference on water, this is the first annual meeting है ये, ठीक है, तो ये कहाँ पे हो रही है, ये हो रही है, बोपाल मत्य प्रदेश में, ठीक है, पहले आपन इसके बारे में पढ़ लेते हैं, क्या चीज है, ये क्या होने वाला है, तो ये कहाँ पे हो रही है, बोपाल मत्य प्रदेश में, पास से 6 जनवरी के बीच में होई, ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, कहाँ पे, बोपाल मत्य प्रदेश में, अगर मैं बात कर कर सकते हैं, यह मुझे थोड़ा mistype हो गया था, यह 2047 है, तो अब इस statement देख लेते हैं, the conference hosted in Bhopal, Madhya Pradesh, जी हाँ, the theme is water reason at the rate 47, तो जी हाँ, second statement और पस statement दोनों ही सही है, अब देखते हैं, इनने question में पूछा क्या है, which of the following statement is our correct, correct पूछा है भई इनने, तो only one, only two, both none, तो दोनों statement ही सही दियेगा है, कि अपन को दोनों statement पे जाना पड़ेगा, ठीक है, तो अपन बात करते हैं, पूपाल को recently अब भी एक award मिला था, आपको पता होगा, four star rating मिली थी, बोपाल स्टेशन को, और recently कल ही 12 नसी को five star rating मिली, है न, food के लिए, तो ये चीज़ आपको दियान रखना है, international science festival कहाँ पे हो रहा है, ये हो रहा है बोपाल में, ठीक है, और अगर मैं आपसे बात करूँ, national shooting championship कहाँ पे होई थी, बोपाल में, जिसमें किसने, मनु बाकर जी ने, gold medal जीता था और काफी अच्छा अपना performance दिखाया था, तो इसमें और क्या बता सकता हूँ, में, ये चीज़े आपको दियान रखना है, ठीक है, बोपाल से तो बहुत सारी चीज़े अब भी recently news में आएंगी, MP में election है, तो काफी ज़्यादा news में रहेगा MP, तो next question देखते है, तो next question है, which country become the first African country to name stadium after Pele, ठीक है, ये country ने पेले के नाम पे stadium को rename किया गया है, तो कौन सी country ने किया है, वो किया है, gap warden ने, ये आपने शायद first time इसे सुना होगा, ये है Atlantic Ocean के central में, ये एक archipelago है, और एक island country है, ठीक है, जो छोटे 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 टापू होते हैं, जिसे हवाई है, तो ये एक छोटा सा टापू है, जिसे अपन बोल सकते है, gap warden, ठीक है, वहाँ पे एक stadium है, वहाँ पे एक stadium है, वहाँ पे एक stadium है, उसका नाम क्या रख दिया है, पहले, ठीक है, अगर हम पहले की बात करें, जिनका recently निधन हो गया था, he is the black pearl for the football, है ना, फीपा ने इनको दा से recognize किया गया था, अगर मैं आप से बात करूँ, तीन बार world cup जिता है था, इनने 1958 में, और 62 में, और 70 में, ठीक है, तो किसको जिता है था, इनने जिता है था, ब्राजील को, ठीक है, ब्राजील की तरफ से खेलते थे, ये चीज भी आ जान रखना है, है ना, तो इसमें और कुस तो नहीं जानना है, नेक्स कोशन देखते हैं, तो नेक्स कोशन है, कौन सी किर्केटर बनी, जो की first woman किर्केटर है, जिनका statue कास्ट किया गया, Sydney किर्केट ग्राउन में, तो ये आपको बताना है, शेफाली वर्मा, बेलिंडा क्र एमा कंचाना, इलिया राजा, तीक है, अगर मैं आपसे बात करूँ, बेलिंडा क्लार, जो की ऑस्टेलिया की ही प्लियर है, तीक है, ये first woman किर्केटर बनी, जिनका एक statue कास्ट किया गया, कहां पे, Sydney किर्केट ग्राउन में, तीक है, तो ये चीज आपसे पूछी जा सकती ह अगर मैं आपसे बात करूँ, recently, आपने सुना होगा नाम, Clare, देखो ये एकदम से मैं को नाम याता है, Clare Polisic, ठीक है, ये question आपके NDA में पूछा गया था, ठीक है, आप देखेगा, NDA में पूछा गया था, ये first female empire है, first female empire से related है, और इस से आपको एक चीज और याद आती होगी step in frappard, ठीक है, जिनने फीफा में empire की थी, first woman बनी थी, और एक और चीज ये नाम में यादा था होगा, जीएस लच्मी जी का, इंडिया से, जीएस लच्मी जी का नाम यादा था होगा, first woman referee at global event, ठीक है, इनका नाम भी आपको याद रखना है, दोनों से question पूछे है, क्लेरी पॉलास्क से भी और जीएस लच्मी जी से भी, अभी आपको एक चीज याद आईगी, मेगना, मेगना है, मेगा एलावत जी, ठीक है, मेगा एलावत जी, जो की first female president बनी कहा की, table tennis की, table tennis federation of India की, ये आपसे question direct तूचा जा सकता है, ठीक है, तो इसके बारे में और कु So next question देख लेते हैं, DRDO scientist ने develop किया है cybrox, that can help in military observation, तो ये cybrox है किसका, तो ये dog का है, rat का है, rabbit का, snack का है, तो ये किया है rat में, ठीक है, एक experiment किया गया, यहाँ पर actually वो लगा देंगे camera, ठीक है, एक camera लगा देंगे यहाँ पर, और for example, अगर 26-11 के बीच में अगर ये चीज ह होती ही अपने पास, तो इसको अपन बेज देते हैं अंदर, ठीक है, rat को बेज देते हैं अंदर, उन्हें ये चोटा सा बहुत camera होगा, आपको पता ही rat तो बहुत छोड़ी से होते हैं, तो वो camera से पूरा light broadcasting बाहर मतलब बिच जाएगा, ठीक है, और जो terrorism होगा, उसे ये च चीज आपको देहान रखना है, तो इसमें आपको क्या बता हूँ मैं, चलो, DRDO, DRDO की स्टापना कब होई थी, DRDO की स्टापना होई थी, 1958 में, ठीक है, 1958 में इसकी founded हुआ था, और DRDO का full form जैसे आपको पता ही होगा, defense research and development organization, ठीक है, तो इसमें आपको याद रखनें, साइब किसके मन रहे है, रेट के, ठीक है, next question देखते है, so the next question is, which city tops in India for women employment, कौन सी city ने top किया है, women employment में, तो देखो, Hyderabad, Bangalore, Chennai, Pune, इस type से आपको direct question पूछा जा सकता है, तो ये किया है Chennai ने, Chennai, अगर हम बात करें, first पे रही Chennai, second पे रही Pune, ठीक है, third पे रही Bangaliru, और fourth पे रही क्या, Hyderabad, और fifth पे रही Mumbai, ठीक है, Chennai, Chennai तो आपको पता ही होगा, वही आप लोग का सफना है, यहाँ पे OTA में जाने का, तो ये रही, पाचो, चु सिटीज, और अगर मैं आपसे बात करू, Tamil Nadu, Tamil Nadu क्यों यूज में था अब भी, Tamil Nadu तो यार, कितनी बार discuss कर चुके एक बार और कर लेते हैं, तो देखो, Tamil Nadu क्यों न्यूज में था, first climate change mission, first climate change mission किसने launch किया भाई, Tamil Nadu ने, और first biodiversity heritage, first biodiversity heritage, ये कहाँ पे आई, Tamil Nadu में, अरित्पती विलेज में, और इंडिया का first multi-model logistic park, multi-model logistic park, ये कहाँ पे आया है, Tamil Nadu में, और आपको पता होगा, octave, अब भी एक जो summit होई ही, octave 2023, ये कहाँ पे होगी, Tamil Nadu में, तो ये चीज भी आपको ध्यान रखना है, Tamil Nadu में अब भी recently mandatory कर दिया था, अधार, आपके mandatory होना चीए, अगर आपको government schemes क्या फायदा उठाना है, तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, next question देखते है, so question देख लेते हैं, भारत कौन सी country को सरपास कर देगा और बन जाएगा third largest auto market globally, अगर हम बात करें तो भारत किसको कर देगा, जपान को, अगर हम बात कर लेते हैं, top 5 countries कौन सी है, auto sector में, तो वो है China, USA second number पे, third पे India, fourth पे brand कार की, वो कौन सी country की है, ये direct question आप से पूछ लिया था, तो इसमें आपको और क्या धियान रखना है, जापान के बारे में अब भी अपने 70 years complete हो गए थे, जापान की friendship और अपने इंडिया की, और शिंजो आपे जिनका अब भी recently निदन हो गया था, तो अब आप मुझे बताओगी यहां के प्राइम मिनिस्टर और प्रसीडेंट का नाम, ठीक है, चलो next question देखते हैं, तो कौन सा railway station है, जो की dirtiest railway station है भारत का, अगर हम बात करें, तो ये top 5 railway station है, जो की dirtiest railway station है अपने इंडिया के, तो एक है पेरूंग गलतर, जो की तमिलनाडू में है, में वो कहां से हैं, वो हैं तमिलनाडू के, तीक हैं, ये list आई हुई है, ये list किसने की है, इंडियान railway, rail switch portal ने, तीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए, तो अगर आप से पूछ लें direct, पेरूंग गलतर, जो की railway station news में था, और आप से दे दे, नीचे के south state के questions, जिसे for example, कैरला, करनाटिका, तिलंगाना, है न, तमिलनाडू दे दिया, तो आपको बताना पड़ेगा, ये station कहां पे, ये station है, तमिलनाडू में, जो की इंडिया का dirtiest station है, आशा करूंगा इसमें, गंदेगी नहीं मचेगी अब, ठीक है, इसको और स्वच्छ बनाने की कोशिश की जाएगी, ठीक है, next question देखते है, so next question देख लेते है, latest book recently launch हुई है, अंबेटकर अलाइ, launch by which author, ये author भी है, ये parliamentarian भी है, और ये अंग्रे जी के master भी है, ठीक है, तो ये है कौन, ये है शशी थरूर जी, अगर हम बात करें, शशी थरूर जी के बारे में, तो ये recently एक और इ The Paradoxical PM, ये बुख किसने written की है, तो ये written की थी शशी थरूर जी ने, ठीक है, और An Era of Darkness, An Era of Darkness, ये भी शशी थरूर जी के द्वारा ही written की गई है, तो ये चीज़ा, दोनों book आपको ध्यान रखना है, The Paradoxical PM, और An Era of Darkness, दोनों book काफी important, next question देखते है, so next question देख लेते हैं, Indian Air Force woman fighter pilot to participate in aerial war games outside which country कौन सी country में ये participate करेंगे और ये first time हो रहा है in the history तो ये करेंगे जपान में ठीक है अगर हम बात करेंगे कौन सी exercise है नाम आप अगर बता सकते हैं चलो मैं बता देता हूँ वीर guardian ठीक है जपान के बीच में अगर मैं आपसे बात करूँ कि कौन इसमें participate करेंगी तो अवनी चतुरवेदी इनके बारे में थोड़ा सा आपको discuss कर लेते हैं अवनी चतुरवेदी आपको पता ही होगा first woman fighter बनी थी तो अवनी चतुरवेदी के साथ दो और कौन थी देखो अगनी चतुरवेदी तो आपको नाम याद होगा ठीक है शी इस फ्रॉम रीवा मध्य प्रदेश रीवा MP और रीवा में एक और चीज़े देखो रीवा में एक और चीज़े एशिया का largest solar power plant ठीक है जो है 750 मेगा वाट का ठीक है यह याद हो गया और और क्या है Mona Singh ठीक है सेकिंड एक थी Mona Singh और भावना कान्त ठीक है यह तीनों बनी थी first fighter pilot यह चीज़े आपको तीनों नाम याद होना चीए अब नी चतुरवेदी कहते question पूछा भी जाता है ठीक है और और अब भी recently कौन न्यूज में थे चलो आपको पता होगा पुनीदा अरोडा यह कौन है यह first lieutenant general बनी थी इंडियान आर्मी की ठीक है इंडियान आम forces की यह first lieutenant general बनी थी और एको नाम याद आता होगा आपको अभिलाशा बारक अभिलाशा बारक यह first woman combat pilot बनी थी इंडियान आर्मी में first woman combat बनी थी कहाँ पर इंडियान आर्मी में तो यह देखो कितने important नामस आपके साथ share करें मैंने ठीक है तो आशा करता हूँ आपको यह video और यह series काफी पसंद आई होगी अगर आपको week 2 का अगर second video भी चाहिए तो please मुझे comment section में बताईए और अगर आपका target में पूरा करने में आपकी मदद कर रहा हूँ तो आप भी मेरा एक target पूरा करने में मेरी मदद कीजिए आपके लिए target है 350 plus likes का ठीक है आशा करूँगा आप इसे पूरा करने में मेरी help करेंगे तो this video is presented by me माई नेमी सागर गुपता मिलते हैं next class में जब तक के लिए अपना ध्यान रखिए जै हिंद जै भारत